और कौन कौन सी खबरें जहां पर आपको नजर रखनी है, आइए जान लेते हैं। दीपांशु के पास है पूरी डिटेल्स। दीप, सबसे पहले तो बाजार बंद होने के बाद कौन से नंबर्स आए वो बता दीजिए।
एफएनओ से एक ही कंपनी है, वो है Bosch, और फिर बाकी तो कैश के ही नंबर्स हैं। Bosch के नंबर्स एक्चुअली अच्छे हैं इस बार, ऑटो कंपनी के नंबर्स अच्छे नहीं रहे हैं, बट Bosch की अगर आप बात करें साढ़े छः परसेंट इनका रेवेन्यू बढ़कर आया है, एबिटा चौदह परसेंट बढ़कर आया है, मार्जिन एक्सपेंशन इन्होंने देखा इलेवन पॉइंट नाइन परसेंट से मार्जिन बढ़कर ट्वेल्व पॉइंट सेवन परसेंट आए हैं। अब अगर आप मुनाफे की बात करेंगे तो छियालीस परसेंट मुनाफा आपको नीचे दिखेगा, बट इसमें अगर एडजस्टमेंट्स देखेंगे क्योंकि बेस क्वार्टर में 785 करोड़ का एक एक्सेप्शनल गेन था, एडजस्ट करके मुनाफा देखेंगे तो ढाई गुना मुनाफा बढ़कर आया। एडजस्टेड पैट इनका 488 करोड़ आया वर्सेस 214 करोड़, तो इसकी वजह से Bosch के नंबर्स तो बेहद अच्छे माने जाएंगे। कैश मार्केट की बात करें तो BSE के दमदार नतीजे आते हुए दिखे हैं, सवा दो गुना रेवेन्यू ग्रोथ यहां पर दिखी है, ढाई गुना एबिटा ग्रोथ दिखी है, मार्जिन्स 50 परसेंट से बढ़कर छप्पन परसेंट के आए हैं और करीब पौने तीन गुने की आपने मुनाफे में ग्रोथ आती दिखी है। बेहद मजबूत नंबर्स थे BSE के। EIH इसके अच्छे नंबर्स आए हैं, 11 परसेंट की रेवेन्यू ग्रोथ आपने देखी है, 22 परसेंट एबिटा बढ़कर आया है, मार्जिन एक्सपेंशन रहा है 26.9 परसेंट से बढ़कर 29.6 परसेंट। मुनाफे की बात करें तो यहाँ पर भी 40 परसेंट की ग्रोथ आपको आती हुई दिखी है। अशोका बिल्डकॉन, इस पर फोकस करेंगे, साढ़े पंद्रह परसेंट की रेवेन्यू ग्रोथ कंपनी ने देखी है, ऑपरेशनली बढ़िया नंबर से छियासठ परसेंट एबिटा बढ़कर आया है, 25.3 परसेंट के मार्जिन बढ़कर 36.4 परसेंट आए हैं। और मुनाफे की बात करें तो साढ़े चार गुना मुनाफे में आपने ग्रोथ देखी है। मेडप्लस हेल्थ केयर बारह परसेंट की रेवेन्यू ग्रोथ यहां पर कंपनी ने दिखाई है, सैंतालीस परसेंट की एबिटा ग्रोथ है। मार्जिन्स की बात करें छह परसेंट से बढ़कर आठ परसेंट पर मार्जिन्स आए हैं और मुनाफा भी आपका करीब करीब पौने तीन गुना बढ़कर आया है। एनएमडीसी स्टील, यहां पर नंबर्स थोड़े आपको मिले जुले हैं, काफी सारे एडजस्टमेंट्स भी हैं। रेवेन्यू देखेंगे तो यहां पर एक बड़ा जंप आएगा, बट एबिटा घाटा बढ़कर आया 72 करोड़ से 441 करोड़ और ओवरऑल घाटा भी 131 करोड़ से बढ़कर 595 करोड़ आया है। और फाइनली नायका, यहां पर रखनी है नजर, 24 परसेंट की रेवेन्यू ग्रोथ आपको दिखी है, एबिटा 27 परसेंट बढ़कर आया है, मार्जिन स्टेबल रहे हैं और मुनाफा 6 करोड़ से बढ़कर 10 करोड़ पर आया है।
ओके, ये कुछ नंबर्स हैं जिन पर आज मार्केट फोकस करता दिखेगा जब ओपनिंग होगी। लेकिन दीप, और कौन कौन से ट्रिगर्स हैं, खबरें जहां पर फोकस करना है?
तो जैसा अनिल जी ने कहा, आज बैंक Nifty की आखिरी वीकली एक्सपायरी, इसके बाद अब आप मंथली एक्सपायरी के शेड्यूल्स पर ही आ जाएंगे अक्रॉस यहाँ पर। आ, नतीजों के लिहाज से आज बड़ा दिन है। Nifty में आइशर के नंबर्स आएंगे, बट वायदा कारोबार में Alkem, Apollo Tyres, Deepak Nitrite, GNFC, Vodafone, PI Industries, Sun TV और नालको के नंबर्स आने वाले हैं। आईपीओ मार्केट में बड़ा दिन है, दो लिस्टिंग्स हो रही हैं। स्विगी की लिस्टिंग होने वाली है, इशू प्राइस यहाँ पर 390 का है, साढ़े तीन गुना का ऑफर सब्सक्राइब हुआ था। एक्मे सोलर की लिस्टिंग होने वाली है, इशू प्राइस यहाँ पर 289 का है और कुल तीन गुना ये इशू भी सब्सक्राइब हुआ था। इसके अलावा जिनका लॉजिस्टिक्स, इसका आईपीओ आज से खुल रहा है, 18 नवंबर तक खुला रहेगा। प्राइस बैंड 259 से 273 है। आ, करीब 1115 करोड़ का ये इशू है, जिसमें ओएफएस कंपोनेंट 565 करोड़ का रहेगा और एंकर बुक भी यहाँ पर अच्छी बनकर आई है। पीएनबी हाउसिंग, यहाँ पर आज ढाई करोड़ शेयर्स का सौदा संभव है। प्रमोटर्स ब्लॉक डील के जरिए 939 के भाव पर शेयर्स बेच सकते हैं। कुल वैल्यू इस ब्लॉक डील की करीब 2300 करोड़ की रह सकती है। टाटा केमिकल्स कंपनी की एक सब्सिडी है, यूके सोडियम बाइकार्बोनेट प्लांट में ये निवेश करने जा रही है। टाटा केमिकल्स यूरोप में करीब 655 करोड़ का निवेश किया जाएगा और इस निवेश के बाद जो कंपनी की क्षमता है उसमें तीन गुना की बढ़ोतरी आपको दिखेगी। औरबिंदो फार्मा के लिए अच्छी खबर है, हैदराबाद की सब्सिडरी है क्यूराटेक बायोसिमिलर्स, इसको यूरोपियन मेडिकल एजेंसी से जीएमपी सर्टिफिकेट यानी कि गुड मैन्युफैक्चरिंग सर्टिफिकेट मिल गया है। अब इस सर्टिफिकेट के बाद इनके कुछ बायोसिमिलर्स हैं, तीन बायोसिमिलर्स जो डेवलपमेंट में हैं। उम्मीद है कि इस सर्टिफिकेट के बाद अगले दो से पाँच महीने में इन बायोसिमिलर्स को मंजूरी मिल सकती है, तो यहाँ पर रखेंगे नज़र। वरुण बेवरेजेस, यहाँ पर एसबीसी तंजानिया, एसबीसी बेवरेजेस घाना का अधिग्रहण कंपनी करने जा रही है। बेसिकली तंजानिया बॉटलिंग से 1304 करोड़ में ये अधिग्रहण किया जाएगा और मार्च 2025 तक ये पूरा किया जाएगा। घाना बॉटलिंग के साथ भी इन्होंने अधिग्रहण का करार किया है। 127 करोड़ में ये घाना की बेवरेजेस यूनिट खरीद रहे हैं। इसके अलावा लूनामार टेक कंपनी में बची 40 परसेंट हिस्सेदारी भी खरीदने वाले हैं 200 करोड़ में। तो तीन एक्विजिशंस हैं या दो एक्विजिशंस और एक थर्ड स्टेप एक्विजिशन है इस कंपनी के लिए, यहाँ पर भी रखेंगे नजर।